Hello friends, welcome back to my channel. एक हाउस वाइफ को सुबह उठते ही काम में लग जाना होता है और रात को सोते टाइम तक हमें काम करना होता है। तो हम रोज़ रोज़ के काम से बोर भी हो जाते हैं, तो इसलिए मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुछ नई kitchen hacks जो आपके काम को भी बिल्कुल ईजी बनाएगा और आपके समय को भी बचाएगा। और जॉब करने वाला इंसान होता है, उसको एक लिमिट होती है काम करने की, तो हमें तो काम करना ही पड़ता है। हमारी टिप्स है दोस्तों बोतल को लेकर। क्या होता है, जब भी हम सफ़र के लिए जाते हैं, पानी की बोतल लेके जाते हैं, बैग में डालते हैं तो पानी लीकेज होने लगता है और हमारे जो भी कपड़े डालते हैं या कुछ खाने पीने का सामान डालते हैं तो गीला हो जाता है। तो ऐसा क्या करें कि हमारी बोतल भी लीक ना करे। तो हमें करना क्या है, एक बैलून ले लेना है। बैलून को हमें सीजर से कट कर लेना है और जो इसके नीचे का जो हिस्सा होता है ना, इसको अच्छे से हमें इसके अंदर डाल देना है, अच्छे से फिट कर देंगे। इससे क्या होगा, हमारा पानी बिल्कुल भी लीक नहीं करेगा और हमारे जो भी सामान होगा वो गंदा नहीं होगा, गीला नहीं होगा। और आप इस तरह से इसे कवर करके ढक्कन को बंद कर देंगे तो आपका पानी बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगा। तो देखिए, अब मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल भी पानी लीक नहीं हो रहा है। आप किसी भी तरह बोतल में डालिए, कपड़े डालिए या फिर खाने पीने का सामान डालिए, आपका गीला नहीं होगा। अब बच्चों के हॉलीडे शुरू हो चुके हैं तो घूमना फिरना तो लगा रहेगा। तो आप इस टिप को फॉलो ज़रूर करके देखिएगा, आपके कपड़े भी गीले नहीं होंगे और सामान भी गीला नहीं होगा। बेफिक्र होकर आप ये टिप यूज कीजिए। पीना हो तब खोल लीजिए और फिर ऐसे ही कवर करके रख दीजिए और बेझिझक होकर बोतल को बैग में रख लीजिए, कहीं ख़राब नहीं होने वाला है। अगली टिप्स है हमारी प्याज को लेकर, प्याज और सूखे लहसुन को लेकर। क्या होता है दोस्तों, हम इन्हें ऐसे ही वेस्ट करके फेंक देते हैं। हमें इनको बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। इसका मैं एक अच्छा सा यूनिक सा यूज बताऊंगी। ये प्याज और लहसुन के छिलके हैं, ये बहुत ही काम के होते हैं फ्रेंड्स। इनको आप कभी भी स्टोर करके रख लीजिए और गर्मी के टाइम में ये बहुत काम आने वाले हैं। तो हमें करना क्या है, एक कपड़ा ले लेना है और उसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक। नमक डालने के बाद जो हमारे पास लहसुन और प्याज के छिलके थे और थोड़े सूखी हुई लहसुन है, हम भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसको अंदर डाल देंगे और फिर इसकी एक पोटली सी बना लेंगे। अच्छे से पोटली बना, बना लेनी है और इसको बंद कर लेना है, बांध लेंगे। इसके बांधने से क्या होगा, इसकी स्मेल से जो भी घर में मक्खी होंगे, मच्छर होंगे या छिपकली होगी, आपके घर में बिल्कुल भी एंट्री नहीं होगी। इसको बांध करके आप अपने किचन में या फिर की भी कहीं भी किसी खिड़की पर हैंग कर दीजिए। इसकी खुशबू से ही, इसकी स्मेल होती है ना जो, इसकी स्मेल से छिपकली हुई या फिर मक्खी मच्छर हुए
आपके घर के अंदर एंट्री नहीं करेंगे। आप इस टिप्स को फॉलो करके देखेंगे तभी तो आपको पता लगेगा कि ये टिप्स कितनी कारगर है। मुझे कमेंट करके भी बताना।
फ्रेंड्स, दिखने में तो ये छोटी-छोटी टिप्स लगते हैं लेकिन बहुत काम की होती है।
जो कोई चीज़ होती है हम ऐसे ही वेस्ट फेंक देते हैं, कोई भी चीज़ वेस्ट करने के लिए नहीं होती है, बहुत ही काम आती है। हमें बस पता नहीं होता है कि किस चीज़ का कहाँ यूज करना है, तो आप इसे फॉलो करके देखिएगा। अगली टिप्स है हमारी फ्रिज को लेकर। क्या होता है दोस्तों, फ्रिज में हम ऐसे सामान रख देते हैं या फिर इसमें खुला रख देते हैं या फिर कोई दूध रख देते हैं, छाछ रख देते हैं, गर्म दूध रख देते हैं, तो उसको आप हमेशा ढक कर रखें क्योंकि इसकी हीट होती है। दूध गर्म कभी ना रखें फ्रिज में, इससे क्या होता है इसका टेम्परेचर कम हो जाता है और फ्रिज ठंडा कम करता है और इसकी बिजली की खपत भी बहुत ज़्यादा होती है। और इसी तरह हमारा फ्रीजर है, फ्रीजर में हम ऐसे ही रख देते हैं, बर्फ़ का पहाड़ सा जम जाता है। क्या करना है कि इसमें पहाड़ सा ना जमे और जब भी हम इसको बर्फ़ को निकालते हैं तो चिपकती है, बिल्कुल भी उतरती नहीं है। हमें एक छलनी ले लेनी है और इसमें डाल लेना है एक चम्मच नमक। डाल करके हमें पूरे फ्रीजर में इसको अच्छे से फैला देना है। इससे क्या होगा दोस्तों, जो ये बर्फ़ का पहाड़ सा जम रहा है ना, वो नहीं जमेगा और कोई भी हम बर्तन रखेंगे इसके अंदर वो चिपकी बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और आसानी से उतर जाएगा। और इसको हम ढक्कन को इसको बंद करके रखेंगे ना तो इससे बिजली भी कम लगेगी हमारी और बिजली का खर्चा भी कम होगा और हमारा फ्रिज में ठंडक भी ज़्यादा अच्छी होगी। जितनी ज़्यादा बंद रहेगी फ्रिज उतना ज़्यादा ठंडक होगा। फिर से हमारी आ गई है प्याज के छिलकों को लेकर। ये मैंने स्टोर करके रखे थे प्याज के छिलके, ये हमारे बहुत काम आने वाले हैं दोस्तों। गर्मी का दिन होता है, गर्मी के दिनों में बच्चों के पैरों में जलन होती है, बड़ों के पैरों में जलन होती है, तो ये एक घरेलू नुस्खा बहुत ही काम का है। आप कभी भी प्याज लाएं तो उनके छिलकों को स्टोर करके रखें, या फिर बारिश आ रही हो तो बारिश का पानी भी इकट्ठा करके रखें, हमारा पानी भी वेस्ट नहीं होगा और वो बारिश वाला पानी बहुत काम करेगा। हमें इसमें एक लोटा पानी डाल देना है। मैंने बारिश का पानी इकट्ठा, अब बारिश हो रही थी तो पानी इकट्ठा कर लिया था, ये बारिश का पानी इसमें डाल देंगे। बारिश का पानी ना हो तो आप मटके का नेचुरल पानी ले लीजिए, फ्रीजर का पानी नहीं लेना है। और इसमें जिनके भी पैरों में जलन हो, हफ्ते में दो बार करें। इसमें दस मिनट तक इस पानी में प्याज के छिलकों के साथ इस पानी में रखें पैर को और मसल मसल के साफ़ कर लें। इससे आपके पैर भी बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे और जो पैरों में जलन होगी ना फ्रेंड्स, वो बिल्कुल कम हो जाएगी। आप इस टिप्स को फॉलो करके ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पता लगेगा। तो ये वीडियो आपको बहुत काम आने वाली है। जिनके भी पैरों में या बुजुर्ग के पैरों में जलन हो, गर्मी के टाइम में जलन होती है, बहुत काम करेगा। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर।